ये हरे कमरछठ या halshashthi vrat के भोजन और उपवास के बाद शाम के यही वाले भोजन हम खाथन। तो आओ बना लेथन। जय जोहार संगवारी हो, मैं हूं नंदा, अपन यूट्यूब चैनल Nanda ki cg bastar recipes में आप मन के स्वागत करत हूँ। तो आज के जो वीडियो है बहुत खास है, काबर कि आज मैं कमरछठ के रेसिपी लेके आए हूँ और कमरछठ में हम का का खाथन और कौन कौन सब्जी हम एमे इस्तेमाल करथन ओकरे मैं वीडियो लेकर आए हूँ। तो आओ देख लेथन। ये है मुनगा भाजी, ये है पोए भाजी और ये है खट्टा भाजी और ये है दार भाजी जो बस्तर में मिलथे और ये है चेज भाजी और ये है चरोटा भाजी। तो यही सब मतलब साफ करके हम एकर भाजी बनाबो। और ये है पसर चावल, एकरे आज हम भात बनाबो। जब कमरछठ पूजा के बाद उपवास टूटथे तो एकरे भात बना के खाए जाथे और कुकुर बिल्ली मन ला भी ये, यही ला दिए जाथे। तो आओ बना लेथन। और आज के दिन हमन मन ला छुरी चक्कू या कोई भी औजार से भाजी ला नहीं काटना है, बस हाथ से ही ऐसे तोड़ लेना है। देखो जैसे मैं तोड़त हूँ,
मम्मा मैं तोड़ लूँ।
इसको सबको तोड़, ठीक है। और ये सब भाजी बिना हल लगाए वाले, मतलब हल लगाए वाले आज के दिन नहीं चले, तो ऐसे ही अपने आप उगे वाले भाजी मन हरे ये सब हा। और ये देखो ये आए पसर चावल, मतलब बिना हल लगाए वाले चावल जो अपन आप ही उगे रथे वही वाले चावल ले। तो ये ला अच्छे से मैं साफ कर चुके हूँ और अच्छा से तीन से चार बार एला धो करके हम एला तीन से चार सीटी लगा लेबो, काबर कि ये कभी-कभी जल्दी नहीं पके। बस ढक्कन लगा करके एला पके बर अब मैं छोड़ दे हूँ। अब देखो मैं खोल के देख लेत हूँ, तीन से चार सीटी के बाद ही देखत हूँ तो देखो कतिक बढ़िया से ये पक के एकदम तैयार हो गिस हे। तो ये एकदम अच्छे से पक गिस हे। तो एमे से मैं आधा भात ला अलग कर ली हूँ खीर बर, काबर कि हमन मन जहाँ पर पूजा करे बर जाथन ना वहाँ पर खीर भी चढ़ाए जाथे, कमरछठ माता में भोग चढ़ाए जाथे, एकर सेती मैं खीर भी बनात हूँ। तो ये वाले दूध हा भैंसी के वाले हरे और घी भी भैंसी के ही यूज़ करना चाहिए आज के दिन, तो गाय के वाले बिल्कुल भी आज के दिन नहीं करना चाहिए। तो मैं एकदम सिंपल तरीके से यहाँ पर, अ, खीर बना लेत हूँ भैंसी दूध के। तो यहाँ पर सिर्फ चीनी डालत हूँ, आप चाहो तो, अ, नारियल वगैरह भी डाल सकते हो, लेकिन मैं नहीं डालत हूँ, काबर कि आज के दिन तो काटना ही नहीं है ना कुछ, एकर सेती मैं नहीं डालत हूँ कुछ भी। तो बस एला मैं पके बर दे हूँ। तो ये अच्छे से देखो पकत है तरफ, तो अच्छे से पका लेना है। लेकिन ये तो पके पकाए चावल है, बस थोड़े देर और उबाल ले हूँ मैं और ओकर बाद उतार दे हूँ।
देखो, और आज के दिन बने के बाद सबसे पहले कुकुर और बिल्ली ला ज़रूर दे के, काबर कि ओकर भी बहुत ज़्यादा महत्व है और छह ठन कहानी भी सुनने सुने के हरे और चीटी उटी के जो रथे ना ओला नी नहाके के आज के दिन। तो देखो कतिक अच्छा से पक के तैयार होगी से। तो बस ये तैयार है। अब यहाँ पर अब भाजी बना लेथन। तो यहाँ पर भाजी ला मैं अच्छा से हाथ से ही तोड़ करके अच्छा से धो लिए रहा हूँ। तो मैं थोड़ी से ही भाजी बनात हूँ एक ही झन बरे। और यहाँ पर एक गिलास जतिक पानी डाल दे हूँ पके बर। और यहाँ सेंधा नमक डाल देता हूँ थोड़े असन, एकदम थोड़े असन। और आप मन इस्तेमाल नहीं करो तो स्किप भी कर सकते हो, लेकिन मैं सेंधा नमक के इस्तेमाल करत हूँ व्रत में हमेशा। तो यहाँ पर अब मैं लब अच्छे से पकेला दे हूँ सब्जी ला और ढक्कन लगा दे हूँ देखो इस तरह से। और देखो थोड़ी देर के बाद खोल के देखत हो तो आधा पक चुकी से मोर भाजी हा, और अभी भी लेकिन बची से अच्छा से नहीं पकी से, तो एला पके बर देहूँ मैं। तो देखो, और पहले भी मैं कमरछठ के आ, मतलब ये जो व्रत वाले थाली है ना ओकर रेसिपी पहले भी डाल चुके हूँ। उमे मैं थोड़ा अलग तरीके से बनाए हूँ, ओला भी आप मन देख सकते हो। यहाँ पर देखो भाजी पक गई से, तो यहाँ पर मैं एक चम्मच जैसे भैंसी घी डालत हूँ और ओमे तड़का लगा दे हूँ। ये देखो ये धान मिर्ची है बिना उगाए वाले, अपने आप उगे रथे ना वही वाले, तो ओकरे बस तड़का लगा दे हूँ मैं भाजी में, अच्छा लगथे। नहीं तो आप मन ऐसे उबाल के भी खा सकते हो, तो मैं ऐसे ही तड़का लगा देती हूँ भैंसी घी के, तो ये भी बहुत अच्छा लगथे। ये तरीके से आप मन बना के देखो और का पता आप मन भी बनात हो तो ऐसे है ना। तो देखो एला मैं खोल के देख लेता हूँ और थोड़े से ला चला देता हूँ। तो देखो मोर भाजी एकदम मस्त से बन के तैयार होगी से। तो संगवारी हो, यदि आप मन मोला सपोर्ट करना चाहत हो तो मोर चैनल ला सब्सक्राइब करो और बेल जो है ओला भी दबा दो ताकि आने वाली वीडियो के जानकारी आप ला सबसे पहले पहुंच सके। तो यहाँ पर देखो महुआ के पतरी ले लिए हूँ, काबर की पतरी दोना में ही खाए जाथे और कुकुर बिल्ली ला भी महुआ के पतरी दोना में ही दे जाथे। तो ये देखो गर्मा गर्म पसर के भात बन के बिल्कुल रेडी है। तो आओ एला परोस लेथन हमन मन। तो देखो ये बिल्कुल तैयार होगी से और बाकी के भी पतरी मन ला दोना मन ला मतलब कि लगा लेथूँ मैं। तो देखो तैयार है और ये हमार मार्केट में मिल जाते आसानी से आज के दिन। और ये देखो मोर भाजी ला भी मैं निकाल देत हूँ, गर्मा गर्म भाजी भी तैयार होगी से बन के। अब यहाँ पर मैं खीर निकाल देता हूँ पसर भात के भैंसी के दूध में बने हुए। और ओकर बाद मैं यहाँ पर दही निकाल देत हूँ। आप तड़का भी लगा सकते हो दही ला, जैसे मैं भाजी ला लगाए हूँ ना भैंसी घी में, और मिर्ची के साथ वैसे आप मन तड़का लगा दे सकते हो, लेकिन यहाँ पर मैं सेंधा नमक और थोड़े से धान मिर्ची डाल देत हूँ। तो ये धान मिर्ची बहुत ज़्यादा तीखा रथे। तो देखो सब बिल्कुल तैयार है कमरछठ के थाली। आप मन ला यदि थोड़े भी यूज़फुल लगी सोही तो लाइक कर देहू, ज़्यादा ही अच्छा लगी सोही तो शेयर भी कर सकते हो। तो ऐसे ही अच्छा अच्छा टेस्टी रेसिपी आप मन के बीच लेकर आते रहूँ। तो जल्द मिलते हो नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़, जय बस्तर।